हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है इनोवेटिव डिलाइट्स में। आज एक स्पेशल डिश देखिए, ये सूजी में डाल रही हूँ, दो कटोरे लिए हैं मैंने। इसकी ही एक स्पेशल डिश बनने वाली है जो बहुत इजीली और जल्दी बन जाती है। ये दो छोटे छोटे कटोरे मैंने डाले हैं सूजी के और ये थोड़ा सा ऑयल अंदाज से लाइक एक टेबल स्पून के बराबर। और उसके बाद मैं इसमें थोड़ा सा जीरा, चीनी और सॉल्ट डाल दूँगी अपने टेस्ट के हिसाब से। फिर इसको हम थोड़ा सा दही का पानी, दही में थोड़ा सा पानी मिला के थोड़ा घोल के उसे थोड़ा इतना मिलाएँगे कि ये आराम से पिस जाए, हमारा जो पेस्ट बनने जा रहा है ये पिस जाए। और फिर उसके बाद हम इसकी बहुत ही लजीज, बहुत ही बढ़िया स्नैक्स बनाने जा रहे हैं। देखिए कितना आसान है, आराम से सारी चीज़ें डालिए। थोड़ा सा बेकिंग सोडा मैंने इसमें डाला है और उसके बाद चुटकी भर। और उसके बाद जब ये पिस गया, देखिए मैंने इसको दो शेप्स में, अलग-अलग शेप्स में भर दिया। और नीचे एक पैन में पानी लेके उसके ऊपर स्टैंड रख के ये दोनों ये शेप्स मैंने रख दिए हैं ताकि इनमें आराम से ये सूजी पक जाए, लाइक इडली जैसे बनाते हैं उसी तरीके से, सेम टू सेम है। पर ये आ, हमने दूसरे तरीके के शेप्स लिए हैं इसलिए ये ऐसे भी इजीली पक जाते हैं। आप कोशिश करना चाहते हैं तो आप इडली स्टैंड में भी बना सकते हैं। अब ये मैं डाल रही हूँ इसमें चीज़, थोड़ा सा मोज़रेला चीज़ है दोनों में। थोड़ा इसको कवर हम मैंने किया था थोड़ी देर के लिए, उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ ताकि थोड़ा सा टेस्ट बहुत अच्छा आ जाए, क्योंकि चीज़ डालने से थोड़ा सा डिफरेंट हो जाता है। अब ये देखिए मैंने हिला के मैंने चारों तरफ अंदर चला जाए ये, ताकि जब हम इसे खाएं तो ये टेस्टी लगे, इसलिए हिला रही हूँ मैं इसे थोड़ा सा, थोड़ा अंदर तक ये चला जाए इसलिए। और फिर जब ये बन के निकलेगा उसके बाद देखिए कि कितनी कमाल की डिश बनने वाली है ये। ये मैंने एक पैन लिया है, उसमें थोड़ा सा तेल डाल के, रिफाइंड ऑयल आप कुछ भी डाल सकते हैं, ये डाल के मैंने इसमें राई डाल दी थी। और ये अब मैं डाल रही हूँ इसमें थोड़ा सा चुटकी भर हींग डाल रही हूँ ताकि ये और टेस्टी लगे, स्वाद अच्छा है। जब ये आगे पीछे से पलट के फ्राई होंगे तो ये और भी टेस्टी लगेगा। एक एक करके डालूँगी ताकि जब मैंने इसको निकाल दिया था उन शेप से तो ये बहुत ही सॉफ्ट हो रहे थे। अब मैं इसमें डाल के सिर्फ इसका टेस्ट चेंज करने के लिए इसको फ्राई करने जा रही हूँ। जैसे ये फ्राई हो जाएंगे बस हमारी डिश तैयार है। अब ये फ्राई करने के लिए तेल और ये चटकने लग गया है, अच्छा सा गरम हो चुका है। अब मैं इसको डालूँगी सारे पीसेस एक साथ, ताकि सब एक जैसे सेम कलर के बन के निकले, आगे और पीछे दोनों तरफ से। इसलिए अब ये चटकना ख़त्म हो चुका है। अब मैं एक एक करके डालूँगी इसमें, ताकि ये बहुत ही टेस्टी लाजवाब बनने जा रहे हैं। और ये बहुत इजी है, आप आराम से इसे सुबह या दोपहर या रात को बना सकते हो। ज़्यादा टाइम इसमें लगता नहीं है बनाने के लिए, क्योंकि ये ज़्यादा इसमें इंग्रेडिएंट्स भी नहीं लग रहे, ज़्यादा सामान भी नहीं लग रहा है। बहुत ही आसान है और बहुत ही इजीली और जल्दी बन जाता है। मेन बात है जल्दी बन जाता है, क्योंकि आजकल की भागती दौड़ती दुनिया में किसी के पास टाइम नहीं है। ये देखिए मैंने एक एक करके मैं सारे पीसेस इसमें रख रही हूँ और आगे पीछे दोनों तरफ से जब ये पलट पलट के आ, इसमें गोल्डन कलर आ जाएगा तो मीन्स हो गया। देखिए ये ऑलमोस्ट रेडी हो चुके हैं। मैंने आगे पीछे करके इनको पका लिया है। देखिए कैसे हैं। ये टमाटर मैंने इसलिए रखा है कि आप मेरी डिश बनाएं चाहे ना बनाएं, लेकिन एटलीस्ट डेली एक टमाटर ज़रूर खाइए, क्योंकि इसमें लाइकोपीन होता है जो हार्ट के लिए बहुत ही अच्छा है। अभी देखिए इसमें मैंने ऊपर से चिली फ्लेक्स डाल दिए हैं ताकि ये और स्वादिष्ट लगे, इसलिए को अच्छे लग रहे हैं देखने में। आप ज़रूर ट्राई कीजिए। कुछ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। ये डिश ट्राई करके आप कमेंट ज़रूर भेजिए कैसा लगा। फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बहुत बहुत खुश रहिए। Bye bye.